नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Lucent Classes में। मेरा नाम है नितिन कुमार। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग number series के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में हमने ब्लड रिलेशन के रीजनिंग सॉल्व किए थे और, और भी हमने आई थिंक मुझे लगता है कि मैंने पांच चैप्टर आपका कंप्लीट कर लिया है verbal reasoning के, तो ये छठा चैप्टर है number series में। देखो बेसिकली मैं बता दूं कि चैप्टर तो हैं जो आपको पढ़ने हैं सिलेबस में, लेकिन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर है वही मैं कंप्लीट कराऊंगा। अब देखो अर्थमेटिक सीरीज जो होता है या अर्थमेटिक नंबर कहिए, उस टाइप को रीजनिंग के लिए आपको बात करें तो स्लाइड में नहीं दिखाया जा सकता है, दिखाएंगे भी तो आपको समझ में नहीं आएगा। उसके लिए एक बैक वाइट बोर्ड चाहिए या फिर ब्लैक बोर्ड चाहिए, उसको अलग से उसका वीडियो बनता है, ठीक है। तो इसलिए मैं अभी वैसा वीडियो नहीं आपके लिए आऊँगा अर्थमेटिक सीरीज़ का, लेकिन मैं number series जरूर ले आऊँगा आपके लिए। इससे काफ़ी आपको समझने में प्रॉब्लम दिक्कत नहीं होगी और बहुत आसान होगा। और बात करें कि ये हमारे सिलेबस में मोस्ट इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है, ठीक है, तो उसी के बारे में पढ़ेंगे हम लोग, उसके कैसे इसको सॉल्व करते हैं, शॉर्ट ट्रिक्स और क्या इसके टिप्स हैं, ठीक है, वो सब सॉल्व करेंगे, ठीक है। शुरू करने से पहले दोस्तों बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन प्लीज़ कीजिए, क्योंकि वहाँ पर नहीं कीजिएगा तो इस वीडियो की जो भी मैंने नोट्स बनाते हैं वो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। और साथ ही साथ हमारा आप WhatsApp group भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ भी हमारा पीडीएफ जाता है। अब देखिए मैं बात करूँ कि ये सीरीज़ कितने तरह के आपसे पूछे जाएंगे, तो बेसिकली देखिए तीन तरह का होता है, बेसिक तीन टाइप के ही होते हैं जो आपके पूछे जाते हैं, लेकिन कोई कोई अलग से कॉम्पिटेटिव एग्जाम होता है, जैसे कैट का एग्जाम हो गया तो उसमें थोड़ा सा फोर टाइप के number series हो जाएंगे। उसमें होता है क्या, देखिए number series तो रहेंगे ही, ठीक है, नंबर रहेंगे, अल्फ़ाबेटिक सीरीज रहेंगे, अल्फ़ा न्यूमेरिक सीरीज भी रहेंगे। एक और होता है अल्फ़ा न्यूमेरिक या कहिए तो अल्फ़ा सिम्बॉलिक सीरीज होता है, जिसमें नंबर्स रहते हैं, अल्फ़ाबेट्स रहते हैं और कुछ सिम्बॉल्स रहते हैं, लाइक जिस जैसे डॉलर का, परसेंटेज का, ठीक है, जैसे कि हमने ब्लड रिलेशन में सॉल्व किया था, तो इस तरह से रहते हैं। लेकिन बात करें Ssc Railway और बैंकिंग के सेक्टर से Railway बात करें तो हमारा ये तीन बेसिक है जो आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके आपको हम टाइप बता रहे हैं। तो ये देखिए ये number series हो गया जो कि आपसे इस तरह के क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब देखिए इसमें कैसे सॉल्व करते हैं मैं आपको बताऊंगा। देखिए जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कोई भी अगर अचानक एक पे के छोटे से नंबर से अचानक बड़े डिजिट पे जाता है तो ज़रूर उसका स्क्वायर होता होगा, समथिंग उसमें प्लस हुआ होगा या फिर माइनस हुआ होगा, या उसका क्यूब किया जा सकता है, ठीक है। या फिर कुछ अगर मान लीजिए कुछ दस बीस डिजिट, मान लीजिए टेन डिजिट ट्वेंटी डिजिट इस टाइप का नंबर घटाया जाए, जोड़ा जाए, मतलब अंतर आए, तो या तो समथिंग उसमें प्लस किया होगा, माइनस किया होगा, या फिर इंटू कुछ किया होगा समथिंग। तो इस तरह से हम लोग दोस्तों बनाते हैं, ठीक है। अब आपको एक चीज़ आपको याद रखनी है कि अगर ये जैसे कि क्वेश्चन दिया हुआ है तो जैसे कि यहाँ पे वन ट्वेंटी लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसको आप क्या समझ रहे होगे, वन ट्वेंटी, फिर उसके बाद आ गया नाइन्टी नाइन, फिर उसके बाद आ गया एट्टी। तो इसको ज़रा क्वेश्चन को ध्यान से देखना होता है, ठीक है। इसको देखिएगा तो एक डिफरेंस आएगा आपकी, जैसे हम यहाँ पे बारह को जब हम टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आ रहा है वन ट्वेंटी, आ रहा है कि नहीं। उसी तरह अगर हम नाइन को मल्टीप्लाई करते हैं, बात करें इलेवन से, तो यहाँ पे देखोगे आपको, एक मिनट, हाँ अब सही है, हाँ इलेवन को, अरे यार हाँ एक मिनट, हाँ इलेवन को जब आप मल्टीप्लाई करोगे नाइन से तो ये आपका आ जाएगा नाइन्टी नाइन, ठीक है। उसी तरह जब आप बात करें कि अगर आप टेन को, ठीक है, मल्टीप्लाई करोगे एट के साथ तो आपका आ रहा है एटी, ठीक है। तो देख रहे हो कि इसी तरह हमारा सीरीज चल रहा है, ठीक है। इलेवन पहले ट्वेल्व हुआ, फिर इलेवन हुआ, फिर टेन हुआ, फिर नाइन को अगर फिर सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर आपका वो हो जाएगा सिक्सटी थ्री आ जाएगा। फिर उसी तरह अगर हम बात करें कि अगर सिक्स को अगर एट से मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर्टी एट आता है। उसी तरह अगर हम फाइव को सेवन से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर थर्टी फाइव आ जाएगा। मतलब हमारा क्या है डिजिट कुछ इस तरह से सीरीज चल रही है। मान करके चलिए यहाँ पे ट्वेल्व है तो यहाँ पे टेन से मल्टीप्लाई हुआ है, ठीक है। यहाँ पे नाइन्टी नाइन है तो ये मल्टीप्लाई हुआ आपका क्या, तो ये हमारा इलेवन मल्टीप्लाई हुआ है नाइन से, ठीक है। यहाँ पे एट्टी है तो ये मल्टीप्लाई हुआ क्या, तो टेन इंटू एट्टी, ठीक है। यहाँ पे सिक्सटी थ्री है तो ये मल्टीप्लाई क्या हुआ है, तो नाइन इंटू बात करें तो टेन हो गया, नाइन हो गया, यहाँ सेवन, ओके। यहाँ बात करें किससे हुआ तो एट इंटू किससे मल्टीप्लाई हुआ है सिक्स। उसी तरह जो नेक्स्ट डिजिट होगा हमारा क्या होगा, सेवन होगा, ठीक है। वो मल्टीप्लाई किससे होगा, फाइव से, जो कि हमारा थर्टी फाइव आएगा आंसर, ठीक है। तो थर्टी फाइव यानी A, option A is the correct answer. तो दोस्तों इसी तरह सॉल्व करते हैं। देखिए सॉल्व करने का एक यही तरीका नहीं है, और भी बहुत सारे तरीका हो सकते हैं। जैसा कि हमने बताया कि अगर कोई बड़ा डिजिट से अचानक कभी-कभी चेंजेज आ जाते हैं, कुछ ज़्यादा ही डिफरेंस हो जाता है, या ठीक है, या फिर अचानक कुछ ज़्यादा ही डिफरेंस बात करें कि कभी बड़ा है फिर अचानक बात को चलेगा कि मान के चलो नाइन है, फिर अचानक एक पे एक आ जाएगा आपका समझ लो ट्वेंटी फाइव, फिर अचानक एक पे आएगा फोर्टी एट, फिर एक आ जाएगा मतलब नाइन वन नाइन नाइन, इस टाइप का अगर आ जाता है सीरीज तो उसमें इसी तरह के रूल लगते हैं कि हो सकता है कि या स्क्वायर करके उसमें प्लस वन किया होगा या तो माइनस वन किया होगा, या क्यूब करके plus one something something plus one या प्लस टू प्लस थ्री इस टाइप का होता है। तो अगर हम इसका रूल अगर यहाँ अप्लाई करते हैं तो देखिए कि अगर हम ये रूल अप्लाई करते हैं एक्स स्क्वायर माइनस वन वाला रूल अगर अप्लाई करते हैं तो देखिए आप ज़रा कि अगर हम ग्यारह के स्क्वायर करते हैं तो हमारा क्या आता है, एक सौ इक्कीस आता है। उसमें अगर हम माइनस वन रखेंगे तो क्या आएगा, एक सौ बीस आ जाएगा, ठीक है, सही है कि नहीं, ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा आई होप मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। उसी तरह सेम अगर यही फार्मूला अपनाते हुए मतलब एक्स स्क्वायर माइनस वन का और यही चीज़ अगर हम यहाँ पे अप्लाई करें, अब बात करें नाइन्टी नाइन में कि अगर हम टेन का स्क्वायर माइनस वन करते हैं तो टेन का स्क्वायर क्या होता है, टेन का स्क्वायर सौ हो गया, उसमें से माइनस वन किए तो निन्यानवे हो गया, तो यहाँ पे दस हो गया, ठीक है। फिर इसी तरह अगर हम मान के चलो कि उसी तरह हमारा यहाँ पे नाइन को किया गया स्क्वायर, उसमें से माइनस वन किया गया है, ठीक है, नाइन के स्क्वायर माइनस वन किया गया है तो एट्टी आया है, ठीक है। फिर सिक्सटी थ्री क्या हुआ है कि एट का स्क्वायर यानी चौंसठ माइनस वन किया है तो हमारा सिक्सटी थ्री आया है। फिर फोर फोर्टी एट हुआ है कैसे, तो सेवन का स्क्वायर यानी फोर्टी नाइन माइनस वन किया है तो यहाँ पे फोर्टी एट आया है, ठीक है। उसी तरह सेम अगर सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो छत्तीस आएगा, उसमें से माइनस वन कर देंगे तो हमारा पैंतीस आ रहा है। तो ये सीरीज हमारा जो कॉम्बिनेशन है, जिस तरह से हम चल रहे हैं यहाँ पे, ये एकदम परफेक्ट लग रहा है कि हाँ ये एकदम कॉम्बिनेशन सही है और ये जो फार्मूला है हमारा एक्स स्क्वायर माइनस वन जो लागू कर रहे हैं ये एकदम सही चल रहा है। तो इस हिसाब से हम भी सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, कुछ बच्चे इस तरह से सॉल्व किए होंगे कि अगर हम ये देखिए, अगर 120 में ऐसा क्या मतलब डिफरेंस हुआ है कि 99 आ गया, तो देखिए 21 का फ़र्क है, ठीक है, मतलब 21 इसमें से 120 में से 21 इसको माइनस किया गया है तो 99 आया, ओके। अब देखिए 99 में कितना मतलब डिजिट का डिफरेंस है, तो ये आपको 19 का डिफरेंस है, ठीक है ना। 19 का डिफरेंस 9 10 9 और 8 1 में से 9 में से 8 गया 1, ओके, तो 19 का डिफरेंस हो गया। फिर उसके बाद देखिए 63 में इसका कितना डिफरेंस है, तो देखिए यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि 21 से 19 से यानी दो दो मतलब मान के चले कि दो दो घट रहा है, ठीक है, माइनस टू हुआ तो उन्नीस हो गया, तो ज़रूर यहाँ पे माइनस टू हुआ तो सेवनटीन हो गया, ठीक है। और एग्जैक्टली सेवनटीन भी हो रहा है, क्योंकि अगर हम एट्टी में से वन, सॉरी अस्सी में से अगर तिरसठ घटाते हैं, अगर मतलब एट्टी में से सिक्सटी थ्री, तो हमारा सेवनटीन मतलब बात करें कि सेवनटीन का डिफरेंस है। और जस्ट वैसे ही अगर सिक्सटी थ्री में से फोर्टी एट घटाते हैं तो यहाँ पे मेरा जो डिफरेंस है आपको जो दिखेगा तो कितने का दिखेगा, यहाँ पे देखिए आपको जो डिफरेंस दिखेगा, एक मिनट, सेवनटीन यानी यहाँ फिफ्टीन का डिफरेंस दिखेगा, ओके, एक मिनट, यहाँ पे फिफ्टीन का डिफरेंस दिखेगा, ठीक है, सॉरी थर्टीन लिखा मैं, यहाँ पे अगर दो घटाते हैं तो फिफ्टीन का डिफरेंस दिखेगा। और जस्ट फिफ्टीन में से अगर हम और दो घटाते हैं यानी थर्टीन घटाते हैं, थर्टीन अगर मान लो किसमें जोड़ते हैं, किसमें किसमें से घटाते हैं, सॉरी थर्टीन, फोर्टी एट में से अगर थर्टीन घटाते हैं तो हमारा थर्टी फाइव आता है। सो इस तरह से कुछ बच्चे सॉल्व किए होंगे। आई होप आपको मैंने तीन चार तरह से आपको बताया कि किस किस तरह से सॉल्व किया जाता है। रीजनिंग एक ही तरीका नहीं होता है, सब लोग का अपना अपना दिमाग होता है, सब लोग का अपना प्लान होता है किस तरह से सॉल्व करते हैं, ठीक है। बस प्रोसेस सही होना चाहिए, कॉन्सेप्ट सही होना चाहिए। आप जो लॉजिक लगा रहे हो वो लॉजिक सही होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि कुछ भी लगा रहे हो लॉजिक और वो पता चला कि नहीं ये लॉजिक सही नहीं बैठ रहा है, लेकिन हमने जो तीन तरह का लॉजिक लगाया यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट बैठ रहा है, ठीक है। तो ये हमारा number series का हो गया। अब बात करें जैसे कि अगर अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ के कि उसको कैसे करते हैं, तो देखो एक आपको ट्रिक्स होता है जो कि आपको मैं बता दूँ कि जोटी मेथड, ठीक है। ये सभी यूट्यूबर्स या फिर बात करें तो आप कोई भी टीचर्स हैं वो रीजनिंग के ये तरीका बताते हैं कि अगर ए बी सी डी में जोटी मेथड अगर यूज करोगे तो बहुत ज़्यादा मतलब फ़ायदेमंद होता है, यूजफुल होता है और हेल्पफुल भी होता है। लेकिन मैं बोलता हूँ कि ये तो ठीक है, ठीक है, जोटी मेथड भी सही है, लेकिन अगर आप ए बी सी डी लिख के पूरा जेड तक अगर स्पीड में ए बी सी डी ए से लेकर जेड तक आप लिख देते हो एक पेज में और उस तरह से सॉल्व करोगे, मैं तो वैसे ही सॉल्व करता हूँ, ए बी ए से लेकर जेड तक लिख देता हूँ फिर उसके बाद सॉल्व करता हूँ। लेकिन एजोटी मेथड ये होता है कि अगर मान लीजिए कि अगर एजोटी मेथड बता दूँ, ठीक है, तो ये आपका अल्फ़ा जो ई अल्फ़ाबेट है वो फाइव नंबर पे आता है, जे जो है टेन नंबर पे, मतलब पाँच का टेबल आता है, पाँच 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 दो दस पंद्रह बीस, पच्चीस, ठीक है। अब इस तरह से आप बता सकते हो, मतलब सॉल्व कर सकते हो कि अब देखिए जैसे कि डब्लू है, ठीक है, डब्लू के पास टी आ गया अचानक, तो टी जो है, टी और डब्लू यानी इसके बीच में आया है, मैं इसको कलर दूसरा लगता हूँ, ठीक है, यानी इसके बीच में जो कलर है, बात करें कि सॉरी कलर कर रहा हूँ, जो इसके बीच में जो डिजिट का बात करें कि जो अल्फ़ाबेट्स है इसी के बीच डब्लू आता है। तो देखिए डब्लू जो आएगा आपका वाई से पहले क्या आता है, एक्स आता है, ठीक है, फिर उसके पहले क्या आता है, डब्लू आता है, ठीक है, यानी डब्लू आ गया। फिर टी कितने नंबर पे आता है, तो पहले डब्लू से पहले यू भी भी आता है, ठीक है, यानी टी की बात करें, टी है तो यहाँ पे यू और भी लिखें, तो ये देखिए दो डिजिट के बाद, मतलब दो जब घटा रहे हैं तो यहाँ पे मेरा क्या हो रहा है कि मेरा टी आ रहा है, मतलब ठीक है, तो यहाँ पे जब टी से दो घटा रहे हैं तो टी आ रहा है, ठीक है, डब्ल्यू से जब दो घटा रहे हैं तो टी आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग सॉल्व करते हैं। लेकिन अगर आप बहुत आसान तरीका बताएँ कि अगर इस तरह का क्वेश्चन अगर सॉल्व करना है तो सबसे पहले क्वेश्चन को एनालाइज कीजिए, ठीक है, क्वेश्चन क्या क्या रहा है, ठीक है, वो तो मैं बात की बात बता रहा था, एक ट्रिक है उसको सॉल्व करने का, ठीक है, इस तरह से। लेकिन एक और ट्रिक है, जैसे कि एस लेके बी तक लिख सकते हैं, ठीक है, एस लेके जेड तक लिख लीजिए, उस तरह से बना लीजिए। लेकिन क्वेश्चन को पहले एनालाइज तो कीजिए कि भैया कौन सा मेथड हम अप्लाई करें और यहाँ पे सटीक है कि नहीं, हम कितना जल्दी, रीजनिंग में जितना जल्दी आप टाइम बचा सकते हो उतना ही काफ़ी है, क्योंकि आगे का भी आपको क्वेश्चन सॉल्व करने रहते हैं। सो आपको चाहिए एकदम फास्ट ट्रिक और फास्ट कैलकुलेशन। अगर आप कोई भी number series सॉल्व करते हो तो आपको कम से कम दो से लेकर बीस तक का स्क्वायर या क्यूब बात करें तो आपको कंठस्थ है कि आपको आना चाहिए, ठीक है, आना ही चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अगर नहीं आएगा तो आप नहीं सॉल्व करें, कर सकते हो, लेकिन टाइम बच सकता है अगर आपको आता है तो। अगर मैंने आपको ट्रिक बता रखा है, आप चाहते हो तो वो वीडियो देख सकते हो कैसे किसी का स्क्वायर लगा ले, जस्ट पाँच सेकंड के अंदर किसी का भी स्क्वायर निकालना जान जाओगे, ठीक है, उसे देख लो, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगा कोई भी स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट किसी का भी स्क्वायर रूट का हो या क्यूब रूट का हो। तो मैं कह रहा था कि अगर इस टाइप के क्वेश्चन को सबसे पहले क्वेश्चन को एनालाइज करते हैं कि हम यहाँ पे एजोटी मेथड यूज करने पे मेरा ज़्यादा टाइम बचता है या फिर हम ए से लेकर जेड तक लिखते हैं तो वहाँ पे टाइम बचता है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को एनालाइज करते हैं कि क्वेश्चन कैसा है। तो सबसे पहले लिखा है डब्ल्यू एफ बी, फिर टी जी डी, फिर क्यू एच जी। तो देखिए पहले डब्ल्यू लेते हैं, फिर टी लेते हैं, फिर क्यू लेते हैं, यहाँ पे हमको नहीं सीखना है, ठीक है। बीच वाला लेते हैं कि यहाँ पे बीच में लिखा हुआ एफ, फिर जी, फिर एच, फिर इसके बाद जो डिजिट आ रहा है इसका मतलब सीक्वेंस बाय सीक्वेंस यानी आई। तो यहाँ पे क्या चला कि चलो भाई हमको बीच का जो डिजिट है वो ज़रूर है आई होगा, ठीक है। अब देखना है हमको कौन कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है। तो यहाँ पे इसमें भी बीच में आई है, इसमें भी आई है, इसमें भी आई है, इसमें भी है, इसमें नहीं है। तो यहाँ पे सी और ई जो है नहीं है, यानी मेरा ए बी और डी में से एक है। और इसको छाटते हैं, चलिए बी है, बी के बाद डी आ गया, मतलब बी है फिर सी आता है लेकिन डी आ गया, फिर डी के बाद जी आ गया, मतलब डी के बाद डी जी आने का मतलब क्या हुआ कि ई एफ को स्किप करके जी आ गया। फिर उसी तरह अगर हम देखें कि देखिए यहाँ पे क्या हुआ, पहले एक घटा, फिर दो घटा यहाँ पे, फिर इसके बाद हो सकता है तीन घटा होगा, यानी वन टू थ्री करके चल रहा है। अगर जी में अगर तीन घटाते हैं, स्किप करते हैं तीन अल्फ़ाबेट को, मान लो कि चलो एच आई को हम स्किप करते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद क्या हमारा आएगा, अगर हम मान के चलो एच आई और जे को स्किप करते हैं, मतलब तीन को, तीन तीन अल्फ़ाबेट्स को स्किप करते हैं, तो मेरा आता है क्या, के आता है। तो हमको यहाँ पे आखिरी का भी वर्ड मिल गया के। अब इसमें से कौन कौन सा हमको हटाना ऑप्शन, तो देख सकते हो जो हमारा डिजिट बना है, मतलब के बना, आई बना, ठीक है, और यहाँ पे हमको पता नहीं है यहाँ पे क्या होगा। तो यहाँ पे कौन कौन सा ऑप्शन जो हम लगा सकते हैं, तो देखो एक बी है और एक डी है। अब ए कट गया, सी कट गया और ई कट गया, यानी बी और डी में से कोई एक होगा, ठीक है। अब बी और डी में से कोई एक होगा तो यहाँ पे हम दिखाएंगे लॉजिक। लॉजिक कहता है कि अगर ए बी सी में बात करें तो एन बहुत ज़्यादा रिपीट कर रहा है, ठीक है। तो रिपीट करने का मतलब एन रिपीट कर रहा है, तो सबसे पहले समझते हैं भाई इसका लॉजिक कैसे लगाएं। डब्लू है, टी है, क्यू है, तो इसके लिए आपको या तो ए से लेके जेड तक का अल्फ़ाबेट्स पूरा एक लाइन में लिख लो, बहुत जल्दी जल्दी लिखना पड़ेगा, ठीक है। लिख लो A B C D E F G H, इस तरह से जेड तक लिख लो एक मतलब क्वेश्चन पे, या फिर आपको जिस पे आप रफ कर रहे हो वहाँ पे, या तो आप ये जोटी मेथड है उसको अप्लाई कर सकते हो, आपको जो आसान लगे वो अप्लाई कर सकते हो। अब मैं बताया कि जोटी मेथड अप्लाई करोगे तो क्या होता है, तो टी और वाई के बीच में आता है डब्ल्यू, ठीक है, डब्ल्यू आता है। और देखना है कि यहाँ पे डब्ल्यू के बाद टी अचानक कैसे आ गया, तो यहाँ पे देखोगे कि अगर टी और डब्ल्यू के बीच में जो डिजिट है कितना स्किप किया गया है, तो यहाँ पे देखो टी जो है आपको अगर पीछे की बात करें तो यहाँ पे आता है यू वी डब्ल्यू, ठीक है। अगर यहाँ पे दो को माइनस करें तो हमारा टी आ रहा है, इसका मतलब कि टी को भी अगर यहाँ पे हम माइनस दो करते हैं तो यहाँ पे क्यू आएगा, क्योंकि क्यू किसके बीच में आएगा, तो क्यू मेरा आने वाला है ओ से लेके टी के बीच में, ठीक है। ओ से लेके टी के बीच में अगर क्यू आता है, ठीक है, ओ से लेके टी के बीच में अगर क्यू आता है तो कितना डिजिट पे आता है, तो देखो ओ है, पी है, क्यू है, यानी यहाँ पे हम बात करें कि अगर टी है तो यहाँ पे देखो एक्सक्यूज मी, यहाँ पे माइनस थ्री किया है, ठीक है, वहाँ पे माइनस थ्री था, फिर अब यहाँ पे देखो टी है, डब्लू है, सॉरी डब्लू है, टी है, क्यू है, यहाँ पे दो माइनस किया, ठीक है, यानी दो डिजिट जो है स्किप किया, आपको यहाँ पे स्किप किया। फिर उसी तरह आप बात करें कि अगर टी से, ओ सॉरी मैंने अल्फ़ाबेट्स गलत लिखे थे, देखो क्यू जो है आपका ओ से लेके टी के बीच में आएगा, यानी क्या क्या आएगा, तो ओ है, पी है, क्यू है, ठीक है, यहाँ पे आर है और एस है, ठीक है। अब यहाँ पे कितना डिजिट को स्किप करने पे आया, तो मैंने बताया कि जो आपका टी है वो माइनस दो करने पे टी आ रहा है, तो उसी तरह अगर हम दो अल्फ़ाबेट को अगर हम माइनस करते हैं, ठीक है, स्किप करते हैं तो मेरा क्यू आता है। उसी तरह कि क्यू को अगर हम स्किप करेंगे तो यहाँ पे देखो ओ के पहले हमारा आता है क्या एन, ठीक है। तो यहाँ पे दो अल्फ़ाबेट्स स्किप हो गए, ठीक है। आई होप आप समझ रहे हो मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे दो अल्फ़ाबेट स्किप हो गए यानी ओ पी, तो उसके बाद एन आया। तो अब हमको पता चल गया कि भैया ये जो इसका आंसर होगा एन आई के, निक होगा। अभी किया है तो ऑप्शन बी, तो ऑप्शन बी। तो दोस्तों अब बात करते हैं हम लोग थर्ड अल्फ़ाबेटिकल बात करके अल्फ़ाबेट न्यूमेरिकल सीरीज़ के बारे में, थर्ड टाइप का। तो देखिए ये जो है आपका, इसमें क्या होता है कि अल्फ़ाबेट्स भी दिए रहेंगे, आपके नंबर्स भी दिए रहेंगे और आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो इस तरह के मेथड को आपको बता दें कि या तो आप इजोटी मेथड यानी ई जे ओ टी वाई ये मेथड आप लगा सकते हो, ठीक है। इजोटी मेथड होता क्या है तो कुछ नहीं, देख लीजिए ये इसलिए किया जाता है ताकि हम लोग का कैलकुलेशन जो है फास्ट रहे, ठीक है। हम लोग पता रखें कि ये ये ई जो है हमारे पाँचवें प्लेस पे आता है, जे जो है हमारे जस्ट टेन प्लेस पे आता है, ओ का जो प्लेस है वो हमारा फिफ्टीन है और टी जो है हमारा ट्वेंटी प्लेस पे आता है और वाई जो है हमारा ट्वेंटी फाइव पे आता है, ठीक है। अब ये जो है इसको याद रखने का तरीका है कि फाइव का टेबल आप देख लो, five ten fifteen twenty twenty five, ठीक है। तो इसको कहते हैं इजोटी मेथड। और इसी तरह से हम लोग इस अल्फ़ा न्यूमेरिकल वैल्यू को, इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। अब मैं तो इसको रिकमेंड नहीं करता हूँ, मैं ज़्यादा ही रिकमेंड करता हूँ कि अगर आप ए से लेकर जेड तक आप गिनती लिख लो और उसी के तरीके से आप सॉल्व करो तो ज़्यादा बेटर होगा। डिपेंड करता है आपके क्वेश्चन पे। यहाँ जो क्वेश्चन है पहले हम लोग उसको एनालाइज करेंगे, फिर देखेंगे कि भैया कौन सा हमारा जो है मेथड परफेक्ट काम रहेगा, ठीक है। अब जैसे कि पिछले वीडियो में भी हमारा इजोटी मेथड का ज़रूरत नहीं था, लेकिन फिर भी मैं आपको समझाने के लिए थोड़ा सा बताया आपको, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड, हाईली रिकमेंड करूँगा कि भाई सिंपल सा है, कोई ट्रिक वगैरह मत सोचो, क्योंकि जितना सोचोगे जितना रटोगे आपको लगेगा कि यार रटे थे भूल गए, क्या था, कौन सा मेथड था इजोटी, ये ये ही हो जाता है। रीजनिंग में रटना ही नहीं है, आपको केवल समझना है। आप अपना लॉजिक लगाओ, क्वेश्चन को एनालाइज करो, क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन में ही आंसर छिपा होता है। रीजनिंग क्या है, क्वेश्चन में ही आंसर है और कहीं आपका आंसर नहीं है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन को हम समझते हैं, ठीक है। कहता है कि जेड वन ए, फिर उसके बाद एक्स आता है, फिर तो सबसे पहले देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, सबसे पहले हम फर्स्ट वाले डिजिट को देखते हैं, फर्स्ट वाले अल्फ़ाबेट्स को, कि वहाँ पे क्या क्या हो रहा है। तो देखो जेड के बाद हमारा एक्स आता है, ठीक है, फिर उसके बाद कह रहा है उसके बाद भी आ रहा है, फिर उसके बाद टी आ रहा है, फिर उसके बाद आर आ रहा है, फिर उसके बाद पी आ रहा है। अब ज़रा इस अल्फ़ाबेट्स को हम लोग ज़रा सोचते हैं कि भैया ये किस सीक्वेंस में लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक डिजिट स्किप किया है, तो मेरा मतलब बात करें जेड से लेके ए के बीच में यहाँ पे गिनती बात कर रहे हैं, ठीक है, ना कि ए से लेके जेड के बीच में। तो हम लोग उल्टा बात करें तो यहाँ पे वाई जो है स्किप किया है, फिर यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे हम लोग का जो स्किप किया है डब्ल्यू, फिर यहाँ जो स्किप किया है हमारा यू, यहाँ स्किप किया है आपका क्या तो एस, और यहाँ स्किप किया है क्यू, यानी ये सब एक एक करके स्किप किया जा रहा है। उसी तरह पी के बाद हमारा एक डिजिट यानी जो है ओ को स्किप करेगा तो अभी तो एन आएगा, मतलब बात करें पीछे से, ठीक है, मान के चलो एक माइनस करेगा, ठीक है, फिर उसके पहले क्या आया तो एन आया, ठीक है। तो इसी तरह हमारा क्या आ गया, एन। अब मुझे पता चल गया कि एन जो है बिल्कुल परफेक्ट हमारा लॉजिक लग रहा है और यहाँ एन ही होगा। सो इस वजह से थ्री और फोर कैंसिल। अब हमको देखना है वन और टू में। अब वन और टू में अब आगे क्या होगा, बीच का नंबर, ठीक है, उसके बाद एस आएगा। चलिए हमको पता चल गया कि एन और एस है, ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से, ठीक है। लेकिन मान लो चलो यहाँ पे एस ना देके यहाँ पे कुछ अलग डिजिट देता तो उसको क्या करते, तो फिर हम लोग फिर अल्फ़ाबेट्स को अब हम लोग राइट राइट हैंड साइड वाला अल्फ़ाबेट्स को देखेंगे, ठीक है। पहले हम लोग लेफ्ट वाला को देख लिए, अब हम लोग सबसे राइट्स वाला को देखेंगे, ठीक है। तो राइट्स वाला एस ए है, फिर उसके बाद क्या है, डी है, फिर उसके बाद क्या है, जी है, ठीक है, फिर उसके बाद क्या है, जे है, फिर उसके बाद एम है, फिर पी है। मैं ये क्यों लिख रहा हूँ, मैं इसलिए नहीं कि यहाँ पे एस एस लिया है तो लॉजिक नहीं, अगर मान के चलो यहाँ पे कुछ दूसरा अल्फ़ाबेट्स रहता उसके लिए हम क्या करते, उसके वजह से मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। नहीं तो मैंने ये लॉजिक है तो भैया तो मैं तो लगा ही देता, डायरेक्ट नंबर को सॉल्व करता, ये अल्फ़ाबेट को सॉल्व करने की क्या जरूरत है, टाइम का बचत होता है, ठीक है। एक बात बता रहा हूँ, अगर इस तरह का रहेगा तो आपको टाइम का बचत होगा, अगर नहीं तो मैं आपको समझाने के लिए बस समझा रहा हूँ कि कैसे लगाते हैं लॉजिक। अब देखो ए और डी में क्या स्किप किया है, तो बी और सी को स्किप किया है, ठीक है, बी और सी को स्किप किया है, ठीक है। अब बात करें डी और जी में क्या स्किप किया है, तो डी और जी में ई और एफ को यहाँ पे स्किप किया गया है। फिर जे, जी और जे में क्या स्किप किया गया है, तो एच और आई को स्किप किया गया है। उसी तरह एम और पी में क्या स्किप किया गया है, तो दो नम, दो अल्फ़ाबेट्स को स्किप किया गया है, वो है आपका एन और ओ को स्किप किया गया है। फिर एन और ओ के बाद जो आपका आने वाला जो नंबर है यानी पी यहाँ पे जो दिया हुआ है, उसमें अब दो क्या स्किप करेंगे, तो अगर हम बात करें कि पी में अगर क्यू और बात करें यहाँ पे आर को अगर हम लोग स्किप करते हैं तो हमारा क्या आता है, एस आता है, ठीक है। दो को अगर स्किप करते हैं तो यहाँ पे एस इसलिए आ गया था, ठीक है। तो एन और ये बीच में नंबर और एस, तो इस तरह से हम लोग को पता लग जाता है। अब बात करें कि देखो भैया दोनों में सेम है, लास्ट और बात करें कि फर्स्ट और लास्ट का जो अल्फ़ाबेट्स है वो दोनों में सेम है, ठीक है, एन है एस है, एन है एस है। अब यहाँ लॉजिक क्या लगेगा, हम नंबर को लगाते हैं, ठीक है। अब नंबर पे ज़रा गौर फरमाते हैं, ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे वन है, फिर उसके बाद टू आ रहा है, फिर सिक्स आ रहा है, फिर ट्वेंटी वन आ रहा है, फिर एट्टी एट आ रहा है, फिर इसके बाद फोर फोर फाइव ये आ रहा है, ठीक है। मतलब धीरे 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 कुछ ना कुछ यहाँ पे नंबर इंक्रीज हो रहे हैं, फिर हाईली यहाँ पे जाके इंक्रीज हो रहा है। यानी यहाँ पे हम ना ही स्क्वायर का ट्रिक लगाएंगे और ना ही क्यूब का ट्रिक लगाएंगे। यहाँ पे क्या हुआ है कि समथिंग कुछ ऐड करके समथिंग कुछ मल्टीप्लाई किया गया है। आपको यही मैं बताना चाह रहा था कि समथिंग कुछ ऐड करके समथिंग कुछ मल्टीप्लाई किया है, तभी आपको एकदम धीरे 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 देख के आपको इतना बड़ा डिजिट आ गया है। अगर स्क्वायर और क्यूब किया रहता ना तो इतना ज़्यादा डिफरेंस डिजिट में, मतलब इतना कम डिफरेंस नहीं दिखता, ठीक है, ज़्यादा ही डिफरेंस दिखता अगर क्यूब और स्क्वायर करता है, ठीक है। यही ट्रिक होता है, आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है। नंबर को पहचानो, क्वेश्चन को समझो, ठीक है। क्वेश्चन को एनालाइज नहीं करोगे आप ट्रिक नहीं समझ पाओगे कि हम कौन सा यहाँ प्लस करना है, गुना करना, मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे देखो वन है, उसके बाद टू है, तो अगर हम वन को स्किप करते हैं और टू के बारे में सोचते हैं कि टू कैसे आया, तो यहाँ पे अगर हम वन को मल्टीप्लाई करेंगे वन से और समथिंग वन पे जोड़ते हैं तो यहाँ पे हमारा टू आता है। एकदम परफेक्ट लग रहा है कि नहीं यहाँ पे हमारा लॉजिक। उसी तरह हम यहाँ पे टू को इंटू करते हैं टू से और समथिंग टू जोड़ते हैं तो क्या आता है, दो चार प्लस दो यानी छः आता है, तो सिक्स यहाँ पे लिख दिया। उसी तरह हम ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई करते हैं किससे, तो थ्री से और प्लस थ्री जोड़ते हैं तो क्या आता है हमारा, हमारा आता है एटी एट। हाँ सही है, सॉरी एक मिनट में गलत लिख दिया, ट्वेंटी वन कैसे, यहाँ सिक्स है ना, सिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं थ्री से प्लस थ्री जोड़ते हैं तो हमारा ट्वेंटी वन आता है, ठीक है। उसी तरह बात करें, ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, तो यहाँ थ्री था तो अब यहाँ फोर से मल्टीप्लाई करेंगे और प्लस फोर लिखेंगे तो क्या आएगा, फोर वन जा फोर और फोर टू जा एट यानी एटी फोर प्लस फोर यानी एटी एट। ओके ओके चलो एटी एट आ गया हमारे यहाँ पे, परफेक्ट है। अब जस्ट एटी एट को यहाँ पे मल्टीप्लाई किया गया है किससे, तो यहाँ फोर था, ठीक है, तो यहाँ पे हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस फाइव जोड़ेंगे तो क्या आएगा हमारा फोर फोर फाइव आ जाएगा एग्जैक्टली। उसी तरह फोर फोर फाइव को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से और ऐड करेंगे सिक्स तो हमारा कौन सा डिजिट आएगा, आइए देखते हैं। अब देखिए four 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 five को हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं सिक्स से, ठीक है। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से तो यहाँ थर्टी और यहाँ पे थर्टी हो जाएगा, फिर यहाँ पे सेवन, फिर यहाँ पे टू सिक्स हो जाएगा। ओके, प्लस इसमें हम लोग ऐड कर रहे हैं क्या, सिक्स ऐड कर दे रहे हैं, सिक्स ऐड कर दे रहे हैं तो six seven okay two six यानी टू सिक्स सेवन सिक्स आ रहा है, प्लस हमारा एन और एस था। कौन सा हमारा परफेक्ट लगा यहाँ पे, तो यहाँ पे वन जो है परफेक्ट आंसर है। हमारे लॉजिक भी बिल्कुल सही था, कोई बेढंगा लॉजिक नहीं था, एकदम करेक्ट लॉजिक था, ठीक है। तो इसी तरह दोस्तों सॉल्व करते हैं। आई होप आपको मैं अब ट्रिक समझा दिया हूँ। आइए चलते हैं, आप सेट प्रैक्टिस करते हैं। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे आपके लिए उतना ही अच्छा होगा, ठीक है। अब हम लोग एक एक करके प्रैक्टिस करेंगे, पहले आप करना, उसके बाद मैं आपको सोल्यूशन बताऊंगा कि कैसे और मैं बता रहा मेरा ट्रिक कैसे काम कर रहा है और मेरा क्या लॉजिक है, ठीक है। आप अपना लॉजिक लगाओ, ठीक है, मैं अपना लॉजिक लगाता हूँ, ठीक है। चलिए ये मैं इसको लिख दिया हूँ ताकि अगर आपको कॉम्प्लिकेटेड हो तो आप इसे भी देख के समझ सकते हो, ठीक है। मैं ये क्यों दे रहा हूँ, इसलिए नहीं कि आपको बताने के लिए कि यहाँ सोल्यूशन है आप इसे रट लो, नहीं। मैं यहाँ पे जो कैलकुलेशन कर रहा था, यह कैलकुलेशन बहुत बच्चों को समझ में नहीं आया था, इस वजह से मैं ये दिया हूँ, जो कि आपको पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगे, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर WhatsApp के ग्रुप में भी आपको मिल जाएंगे, वहाँ भी आपको हमारे पीडीएफ मिल जाएंगे, वहाँ भी देख सकते हो। ओके, अब प्रैक्टिस सेट पे आते हैं जल्दी से, ठीक है। अब जल्दी जल्दी प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। अब देखिए हमारा पहला क्वेश्चन, इसे आप ज़रा सॉल्व करो वीडियो पॉज करके, ओके, बहुत सिंपल है। चलिए आपने वीडियो पॉज कर लिया होगा, मैं बताता हूँ, ठीक है। मेरा लॉजिक देखो, तो इस टाइप कितने बड़े बड़े डिजिट को देख के आप डर गए होगे, अरे बाप रे बाप, इसमें क्या है भाई, इतना बड़ा डिजिट, इसमें कौन सा स्क्वायर मल्टीप्लिकेशन और क्या एडिंग एडिशन किया है। तो देखो यहाँ पे ना ही मल्टीप्लिकेशन, ना ही एडिशन, ना ही सब्ट्रैक्शन, कुछ नहीं किया है। सिंपल सा पहले नंबर को देखते हैं, ठीक है, एनालाइज करते हैं क्वेश्चन को। देखिए नंबर को देखें तो five eight nine six five four इतने बड़ा नंबर है, ओके। फिर उसके बाद ठीक दूसरे बात करें कि सेकंड वाले में नंबर में, तो यहाँ पे सेम नंबर है, क्या मिसिंग है, तो केवल और केवल फाइव मिसिंग है यहाँ पे। फिर थर्ड में आते हैं, सेम नंबर है लेकिन यहाँ पे कुछ मिसिंग है, वो क्या है, तो यहाँ पे हमारा सेवन मिसिंग है, तो यहाँ सेवन मिसिंग है। फिर इसमें आते हैं तो सेम नंबर है लेकिन स्टार्टिंग के यहाँ पे है एट मिसिंग है, ठीक है, ठीक है। उसी तरह अब हमारा जो नेक्स्ट डिजिट होगा वो कौन सा नंबर होगा, तो देखिए स्टार्टिंग के फाइव मतलब फर्स्ट डिजिट को मिस कर रहा है, फिर सेकंड वाले में लास्ट को कर रहा है, फिर थर्ड वाले में स्टार्टिंग को कर रहा है, ठीक है। फिर फोर्थ वाले में बात करें तो यहाँ पे बात करें तो इसमें हम क्या मिस कर सकते हैं, तो इसके अगर स्टार्टिंग किया तो इसके लास्ट वाले डिजिट को हटा दो, थ्री को हटा दो, यानी मेरा जो आंसर हो जाएगा nine six five four two हो जाएगा। अब देखो इसमें कौन सा है nine six five four two, यानी डी जो ऑप्शन है मेरा सही है। क्या इसमें लॉजिक कर सकते हैं इसमें, अब देखो आप खुद सोचो कि इस इतने बड़े बड़े डिजीज में अगर हम कोई स्क्वायर करते हैं या फिर समथिंग कुछ बड़े नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो पॉसिबल ही नहीं है, बहुत ज़्यादा डिजीज हो जाएगा, बहुत क्वेश्चन का जो लेंथ है वो बढ़ जाएगा, समझ रहे हो, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इस वजह से आप यहाँ पे क्वेश्चन को एनालाइज कर सकते हो, या तो समथिंग कुछ मिसिंग हो सकता है, या तो समथिंग कुछ एडिशन, कुछ छोटे नंबर, यहाँ बड़े भी नंबर नहीं, एकदम छोटे नंबर, ठीक है, जिससे डिजीज़ में हल्का फुल्का डिफरेंस हो, या तो समथिंग माइनस हो सकता है, ठीक है, इस तरह से मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हो एक छोड़ के एक कभी ये हो रहा है, देखो यहाँ स्किप किए जा रहे हैं, पहले को स्किप किया गया, फिर लास्ट को यहाँ पे देखोगे कि सेवन को यहाँ स्किप किया गया, उसी तरह फिर यहाँ पे स्टार्टिंग में एट को स्किप किया गया, फिर उसी तरह यहाँ पे थ्री को स्किप किया गया था। चलिए अब ये क्वेश्चन बनाइए ज़रा, ठीक है, वीडियो स्किप करके, सॉरी वीडियो स्किप करने को रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज कर लो, पॉज करके बनाओ। चलो आपने वीडियो पॉज कर लिया होगा, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अब ज़रा क्वेश्चन को देखिए, ये कह रहा है फाइव है, सिक्स है, फिफ्टीन है, उसके बाद कौन सा डिजिट होगा, एक्स है, फिर उसके बाद फोर्टी है। हाँ जी, तो अब यहाँ क्या लॉजिक लगाएं, तो क्या हम जैसा कि वो वाला लॉजिक था जो कि एक बार अल्फ़ा न्यूमेरिकल, अल्फ़ा न्यूमेरिकल सीरीज में जो लगाए थे, क्या वो काम कर रहा है? अगर फाइव को अगर हम भूल जाए स्किप करके अगर सिक्स को देखें तो यहाँ पे क्या काम कर रहा है, अगर हम फाइव को मल्टीप्लाई करते हैं वन से और समथिंग प्लस ऐड करते हैं वन, तो यहाँ पे सिक्स आता है। फिर सिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं टू से, फिर उसमें माइनस करेंगे समथिंग वन या फिर तो नहीं, ये लॉजिक काम नहीं कर रहा है जी, क्या किया है। चलिए फिर से यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे प्लस वन किया है, यहाँ क्या किया है, यहाँ प्लस थ्री किया है, यहाँ क्या किया है, यहाँ पे सिक्स किया है, तो यहाँ पे क्या करेगा, फिर यहाँ पे क्या करेगा, यानी वन थ्री सिक्स। अगर हम देखें तो वन थ्री सिक्स यानी कैसे कैसे किया है, तो अगर हम बात करें कि अगर नाइन के बारे में तो सिक्स नौ, ये लॉजिक भी काम नहीं कर रहा है। ओके हाँ मैं समझ गया क्या किया है। ये देखो यहाँ पे क्या किया है कि सबसे पहले अगर हम फाइव को स्किप करते हैं तो अगर फाइव अगर प्लस वन करते हैं, सॉरी फाइव कहाँ से आया ये भूल जाओ, ठीक है, हम डायरेक्ट सिक्स के बारे में बात करते हैं। फाइव प्लस वन करते हैं तो सिक्स आता है, देखो मेरा लॉजिक एकदम बिल्कुल सही लगा। फिर सिक्स प्लस वन प्लस टू करते हैं तो यहाँ पे आता है हमारा नाइन, ठीक है। उसी तरह नाइन में हम लोग क्या ऐड करते हैं, one plus two plus three को हम ऐड करते हैं तो क्या आएगा, तीन तीन दिन छः, नौ छः पंद्रह। ओके हाँ, तो ये हमारा ट्रिक सही में, ये लॉजिक जो है हमारा ट्रिक कह रहा हूँ मैं, ये लॉजिक जो है सही काम कर रहा है। फिर उसके बाद हमारा आता है नाइन तो आ गया। अब नाइन में हम लोग क्या ऐड करते हैं, तो फोर तक किया था, फाइव तक ऐड करेंगे, one two three four five, तो हमारा आ जाएगा क्या, तो देखो तीन दो पाँच, पाँच दस, दस पाँच पंद्रह, हमारा पंद्रह आता है। ओके, तो पंद्रह आ गया। उसी तरह बात करें, सॉरी मैंने क्या किया कि सिक्स में, एक मिनट शायद मैंने आपको देखो फ्लो फ्लो में मैंने गलती कर दिया फ्लो फ्लो में बताने में, ठीक है। देखो सब सिक्स में हम लोग क्या ऐड कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग कह रहे हैं वन और टू को ऐड कर रहे हैं तो हमारा आ रहा है नाइन, ठीक है। इसी वजह से जानते हो स्लाइड को मिटा दिया था ना, इसी वजह से कन्फ्यूजन हो गया था। ओके कोई बात नहीं, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ। फिर यहाँ पे क्या हुआ था, one plus two plus three किया मैंने तो यहाँ पे आया फिफ्टीन, ठीक है। अब फिफ्टीन के बाद हमने क्या ऐड किया था, फिफ्टीन में क्या ऐड करेंगे, one plus two plus three plus four plus करेंगे तो क्या आएगा हमारे यहाँ पे, क्या हमारा देखो क्या आ रहा है, क्या चार तीन सात, सात एक आठ दो दस, अगर फिफ्टीन में टेन टेन प्लस करते हैं तो हमारा ट्वेंटी फाइव आता है। ओके ट्वेंटी फाइव ऑप्शन में भी है। अब देखोगे ट्वेंटी फाइव में अगर क्या हमारा लॉजिक काम कर रहा है कि नहीं, अगर देखते हैं ट्वेंटी फाइव में अभी भी कंफर्म नहीं आंसर लेकिन ठीक है, अभी हम लोग चेक कर रहे हैं, ठीक है। ऐड करते हैं one plus two plus three plus four plus five. अब जरा इसको ऐड करके देखो क्या फोर्टी आएगा, अगर फोर्टी आ जाता है तो हमारा ट्वेंटी फाइव करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो ऐड करते हैं तीन तीन छः, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, यानी ट्वेंटी फाइव प्लस फिफ्टीन तो जीरो फोर्टी, यस करेक्ट। तो ट्वेंटी फाइव हमारा सही आंसर है। तो इस तरह से हम लोग लॉजिक लगा के लिखते हैं। तो बहुत सिंपल था, ठीक है, इसमें भी ज़्यादा उतना सोचना भी नहीं था, ठीक है। आप नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में देखो, ठीक है, ये भी आसानी है। आप वीडियो पॉज करो फिर उसके बाद आप सॉल्व करो। चलिए आपने वीडियो पॉज कर लिया होगा, ठीक है, आपने सॉल्व भी कर लिया होगा, ठीक है। और सबका अपना अपना, जैसा कि मैं बोलता हूँ कि सबका अपना अपना लॉजिक होता है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को देखते हैं कि कैसा क्वेश्चन है। टू है, फिफ्टीन है, फोर, फोर है, फिर ट्वेल्व है, फिर सिक्स है, फिर सेवन है, फिर उसके बाद दो है मिसिंग नंबर। तो टू और फोर मतलब दो दो तीन चार, फिर दो दो चार, दो तीन छः, फिर आठ, सो एक तो हमारा मिल गया आठ, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं है ना। देखो यहाँ पे टू का टेबल लिखा हुआ है और कुछ नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किया गया है, ठीक है, फिर यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई किया गया, उसी तरह यहाँ फोर से मल्टीप्लाई किया गया तो एट आया था, ठीक है। अब चलो एट तो मिल गया। अब इस वाले डिजिट के बारे में देखो कि यहाँ पे ये क्या आएगा, तो फिफ्टीन है, ट्वेल्व है, सेवन है। तो यहाँ पे क्या किया तो देखा जाए तो यहाँ पे क्या किया कि अगर हम फिफ्टीन में माइनस थ्री कर रहे हैं तो मेरा ट्वेल्व आ रहा है, ओके।
फिफ्टीन में माइनस थ्री कर रहे हैं तो मेरा ट्वेल्व आ रहा है। उसी तरह अगर बात करें कि सेवन में माइनस फाइव करने पे मेरा क्या आ रहा है, सेवन आ रहा है। ठीक उसी तरह यहाँ पे अगर हम माइनस बात करें कि अगर यहाँ इस दोनों के डिफरेंस लिखें तो यहाँ पे देख रहे हो तीन, फिर दो दो डिजिट स्किप करके फाइव आ रहा है। उसी तरह अगर दो डिजिट स्किप करके अगर सेवन लिखें माइनस करें तो मेरा आ सकता है जीरो, ठीक है। मतलब यहाँ पे दो डिजिट स्किप कर दें, मतलब सिक्स को स्किप कर दें, या फिर मान के चलो एक digit skip, sorry one digit skip किया गया है, ठीक है, यहाँ पे स्किप किया गया हुआ है। तो उसी तरह सेवन माइनस किया तो हमारा जीरो हुआ था। आप समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे बात करें कि फिफ्टीन में माइनस थ्री किया गया है, ठीक है, उसी तरह यहाँ पे माइनस फाइव किया गया है। तो अब फाइव और थ्री और फाइव में क्या कौन सा डिजिट स्किप किया गया है, तो वन डिजिट स्किप किया गया वो है फोर, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे बात करें कि क्या हो सकता है, क्या स्किप करेगा, ठीक है, जो कि मेरा डिजिट बन सकता है। तो अगर यहाँ पे माइनस हम सेवन करते हैं तो मेरा जीरो आता है, अगर हम एक डिजिट स्किप करते हैं यानी सिक्स को स्किप करते हैं तो, तो और मेरा जहाँ तक लॉजिक है वो मेरा हद तक काफ़ी हद तक सही है, इस वजह से जो इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, और कोई आंसर नहीं हो सकता इसका, ठीक है। तो इसी तरह आपने भी लॉजिक लगाया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आप ज़रा सॉल्व करके बताइए। ज़रा ये क्वेश्चन को देखिए, इसे स्किप कीजिए और बताइए, फिर मैं बताता हूँ। स्किप नहीं, पॉज कर लो। चलिए आपने वीडियो को पॉज कर लिया होगा। अब ज़रा क्वेश्चन को ज़रा देखा जाए तो टू है, एट है, सिक्सटीन है, वन ट्वेंटी एट है। इसका मतलब समथिंग कुछ मल्टीप्लिकेशन हुआ है, ठीक है, धीरे धीरे कुछ मल्टीप्लिकेशन, यहाँ ना ही कोई बात करें तो स्क्वायर स्क्वायर तो हुआ नहीं है, दिखने से लग रहा है, ठीक है। अगर स्क्वायर भी हुआ होगा तो उसमें समथिंग मल्टीप्लाई किया होगा, ठीक है, समथिंग स्क्वायर करके समथिंग कुछ एडिशन किया होगा, तो वो भी देख चेक कर लेते हैं। तो टू है, एट है, तो यहाँ पे बात करें कि अगर टू का क्यूब करता है तो हमारा एट आता है, टू का फोर पावर करते हैं तो हमारा सिक्सटीन आता है, लेकिन हमारा टू का फिफ्थ पावर करने पे थर्टी टू आता है, तो ये कहाँ से आ गया बीच में वन ट्वेंटी एट, तो ये एक झोल हो गया। ओके, ये इसकी मतलब ये तरीका काम नहीं किया। अब देखिए टू है, एट है, तो इसको क्या किया गया है, अगर हम फोर टाइम्स को इसमें स्क्वायर करते हैं और इंटू टू करते हैं तो मेरा एट आता है। उसी तरह बात करें कि टू को एट को स्क्वायर, तो नहीं, ये भी हमारा ट्रिक काम नहीं करेगा। ओके, कोई बात नहीं। सेकंड ट्रिक देखिए, अगर टू को हम एट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमारा सिक्सटीन आ जा रहा है, ठीक है। सिक्सटीन को हम एट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो मेरा आता है वन ट्वेंटी एट, क्योंकि मुझे टेबल याद है इसलिए मैं बोल रहा हूँ। इसलिए बोलता हूँ कि आपको टेबल कम से कम एक से लेकर ट्वेंटी तक आपको टेबल भी याद होना चाहिए, सबका स्क्वायर भी आना आना चाहिए आपको, और क्यूब भी आना चाहिए, तो ये आप रीजनिंग को बहुत अच्छे से एनालाइज भी कर सकते हो, जैसे कि मैंने किया, ठीक है। मैं जानता था कि अगर इसका टेबल अगर इतना बार पढ़ा जाएगा तो वन ट्वेंटी एट आएगा, और इसका टेबल इतना बार पढ़ोगे तो एट का टेबल दो मतलब कर रहे हैं तो दो से मल्टीप्लाई करो तो सिक्सटीन आता है। उसी तरह अगर हम बात करें तो वन ट्वेंटी एट को अगर सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो बात करें तो क्या आएगा, तो देखो अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको सीधा सीधी मैं अब सॉल्व करके रखा हूँ तो इस वजह से मुझे पता है कि इसका आंसर सी होगा, तो आपने रफ पे सॉल्व करके देखो, ये सी ही हो जाएगा आंसर, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है। ये थोड़ा एक यूनिक तरह का है, ठीक है, इसे आप सॉल्व कीजिए। इसमें वह है कि क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें से एक रॉन्ग सीरीज है, मतलब बात करें तो रॉन्ग डिजिट है, जिसमें आपको आइडेंटिफाई करना है कि वो रॉन्ग नंबर क्या है, क्या वो टेन है, थर्टी टू है, या वन थर्टी सिक्स है, या four thousand one hundred sixteen है, क्या है, ठीक है। अब ज़रा वीडियो पॉज कर लो और अपना सॉल्व करके बताओ कि कौन सा रॉन्ग नंबर है। चलो ठीक है, आपने वीडियो पॉज कर लिया होगा, ठीक है। अब मैं बताता हूँ कि इसे कैसे सॉल्व किया जाए, ठीक है। अब जैसे कि ये क्वेश्चन दिया हुआ है अपन को, ठीक है, तो फाइव है, फाइव क्वेश्चन है, ठीक है, सॉरी फाइव क्वेश्चन है, ना कि फाइव डिजिट, इसको मत समझना, फाइव अलग है। तो थ्री है, फोर है, फिर टेन है, थर्टी टू है। तो इसमें ऐसा क्या किया है भाई, तो देखा जाए तो इसमें हम अपना लॉजिक लगा सकते हैं वो वाला जो मैंने अल्फ़ा न्यूमेरिक सीरीज में लगाया, क्योंकि ये उसी तरह से हमको दिख रहा है। ये बड़ा बड़ा जो डिजिट है आगे से जब इतना इतना हो रहा है तो इसका मतलब वही वाला ट्रिक लगाना पड़ेगा। तो अगर हम थ्री को मल्टीप्लाई करते हैं वन से प्लस वन जोड़ते हैं तो हमारा फोर आता है, ओके। फिर उसी तरह फोर को मल्टीप्लाई करते हैं टू से प्लस वन टू करते हैं तो मेरा टेन आता है, बिल्कुल करेक्ट, एकदम सही जा रहे हैं, ठीक है। उसी तरह अगर हम बात करें टेन को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से और प्लस थ्री जोड़ेंगे तो मेरा थर्टी थ्री आएगा, लेकिन यहाँ तो दिया है thirty two, okay. Thirty two पे मुझे डाउट हो गया कि ये गलत सीरीज, यहाँ पे थर्टी थ्री होना चाहिए। लेकिन अब थर्टी थ्री को भी हम लोग मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं कि मेरा लॉजिक सही है कि नहीं। तो थर्टी थ्री को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, थर्टी थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग फोर से, एक मिनट में ज़रा अच्छे से लिख देता हूँ। थर्टी थ्री को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, प्लस फोर ऐड करेंगे तो क्या वो वन थर्टी सिक्स आ सकता है क्या, ज़रा आप करके देखो, ठीक है। ये आपका हो जाएगा ट्वेल्व, ये और ये हो जाएगा ट्वेल्व एक thirty two, plus four add करोगे तो वन थर्टी सिक्स आ गया। इसका मतलब हमारा लॉजिक सही था और इसका आंसर हमारा बात करें तो बी, यानी थर्टी टू की जगह यहाँ पे थर्टी थ्री रहेगा तो मेरा सीक्वेंस सही होगा, यानी थर्टी टू गलत है। देखा, इतना सिंपल था, मैंने सब बता रखा है, इसी तरह से सॉल्व करना है आपको। और कोई दूसरा मेथड हो सकता है, आप अपना मेथड लगाओ, लेकिन मैं जितना आपको जानता हूँ मैं आपको सब बता रहा हूँ, ठीक है। और मैंने अभी तक जितने भी कंपटीशन के एग्जाम दिए सब इसी तरह से क्वेश्चन को सॉल्व किया और सही हुआ है मेरा, आपका भी सही होगा, ठीक है। ये सब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए हुए Ssc Railway के हैं, मैंने वहाँ से लिया है, ठीक है। अब जैसे ये क्वेश्चन को आप देखो, इसे स्किप करके, सॉरी स्किप कर रहा हूँ, बार बार स्किप कर रहा हूँ, सॉरी बुरा मत मानना, इसको वीडियो पॉज करके बार बार देखो, देखो नहीं मतलब वीडियो पॉज करके इसको देखो। चलिए आपने वीडियो को पॉज कर लिया होगा, मेरा देखो मैं इसको कैसे सॉल्व किया हूँ, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल है, इसको कैसे करते हैं। तो सबसे पहले देखो कि हुआ क्या है, तो अगर हम 105 है उसमें क्या ऐसा माइनस कर रहे कि 85 आया, सेम क्वेश्चन है वैसा ही कि इसमें से भी रॉन्ग बात करें तो रॉन्ग टर्म निकालना है, इसमें है रॉन्ग टर्म कोई दिया हुआ है, रॉन्ग डिजिट इसमें है, आपको उसमें से आइडेंटिफाई करके हटाना है।
तो कौन है भाई? तो अगर हम 105 में बात करें 85 अगर माइनस करते हैं तो ये आपका आता है 20, ठीक है। उसी तरह 85 में अगर हम माइनस करते हैं 60, कैलकुलेशन फास्ट होना चाहिए, ठीक है, तो करते हैं तो ये आपका फाइव टू ट्वेंटी फाइव। उसी तरह अगर हम बात करें 60 में माइनस थर्टी करते हैं तो आपका आता है 30, मतलब पाँच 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 ऐड होते जा रहे हैं। उसी तरह 30 में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे 30 में माइनस जीरो करते हैं तो 30 आता है। फिर यहाँ पे जीरो में, सॉरी 30 में, हाँ, फिर यहाँ पे बात करें कि जीरो में माइनस थर्टी करें, हम्म, मतलब पाँच पाँच के हिसाब से बढ़ रहा है, यानी थर्टी फाइव करना पड़ेगा हमको, तो माइनस थर्टी फाइव आता है। तो यहाँ पे आपका जो है एक चीज़ गलत है और वो है आपका माइनस फाइव होना चाहिए, जो कि यहाँ पे जीरो है, तो हमारा ये पकड़ गया गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हम थर्टी करेंगे और इसमें से जैसा कि हमने बताया आपको कि यहाँ पे सिक्सटी में से माइनस थर्टी किए तो मेरा क्या आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है थर्टी, ठीक है। अब उसी तरह अगर हम थर्टी से, ठीक है, माइनस करेंगे क्या, पाँच पाँच के से बढ़ा, अगर हम थर्टी फाइव माइनस करते हैं तो यहाँ पे माइनस पाँच आना चाहिए, जो कि यहाँ पे जीरो दिया हुआ है। अब यही माइनस फाइव अगर हम माइनस फोर्टी फाइव करते हैं तो हमारा नाइन्टी आता है, माइनस नाइन्टी, यानी मेरा लॉजिक बिल्कुल सही था, यानी जीरो की जगह माइनस फाइव होगा। चलिए इसी वजह से देखा, इसी तरह से कैलकुलेशन किया जाता है, आपको पकड़ में आ जाएगा, ठीक है। जैसे मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम हुआ कि अरे अचानक ये कैसे हो गया, यानी यहाँ पे तो ये होना चाहिए, उसी तरह अब चलिए ये क्वेश्चन ज़रा सॉल्व कीजिए, ठीक है, ये भी बहुत आसान है, ठीक है। वीडियो पॉज कीजिए और सॉल्व कीजिए। चलिए आपने वीडियो पॉज कर लिया होगा, मैं बताता हूँ इसका आंसर। अब जैसे ए जे एस है, इसको कैसे सॉल्व करें, तो सबसे पहले आप ए से लेके जेड तक का अल्फ़ाबेट्स लिख लो बहुत अच्छे तरीके से। लिखने के बाद यहाँ पे क्या करो कि अब ज़रा इसको एनालाइज करो, ठीक है, क्वेश्चन को, कि ए है, फिर उसके बाद क्या आ गया आपका जी आ गया, ठीक है, जी आ गया, सॉरी जे कह रहा हूँ, जी आ गया। फिर उसके बाद क्या हुआ, नेक्स्ट है, फिर एस है, फिर वाई है। तो कुछ समझ में नहीं आ रहा यार, क्या लिखे क्या लिखे, तो हम लोग क्या करेंगे, तो ए से लेके जेड तक के अल्फ़ाबेट्स लिख लेंगे। अगर ए के बारे में बात करें कि कितना इसमें ऐड किया है तो आया है, तो अगर हम यहाँ पे देख रहे हैं कि प्लस सिक्स कर रहा है तो आ रहा है, ओके, लेकिन यहाँ पे हमको पता नहीं ये डिजिट क्या है, क्या हम प्लस सिक्स करते हैं तो क्या आता है। तो अगर हम जी में प्लस सिक्स करेंगे तो जी है G H I J K L यानी M M number six number पे आ रहा है, यानी एम नंबर आ रहा है। चलिए उसमें क्या सिक्स जोड़ने पे क्या एस आ रहा है, तो सिक्स जोड़ने पे क्या आ रहा है, सिक्स मतलब अल्फ़ाबेट को अगर स्किप कर रहे हैं आगे से तो क्या आ रहा है देखें, तो अगर N O P Q R, हाँ जी हाँ जी बिल्कुल, तो एस आ रहा है मेरा, यानी सीक्वेंस सही है। क्या एस को छः डिजिट स्किप करने पे वाई आ रहा है, तो देखते हैं, तो टी है, यू है, भी होगा, फिर डब्ल्यू एक्स, हाँ जी वाई बिल्कुल, यानी स्किप करने पे हमारा आ रहा है। देखो मैंने एस लेके जेड तक तो अपने बात करूँ तो मैंने अपने डायरी पे लिखा हुआ है, एस लेके जेड तक को मैंने रफ कॉपी पे लिखा हुआ है, इस वजह से मुझे सॉल्व करने में टाइम नहीं लग रहा है। लेकिन आप भी इस तरह से समझो, मेरे बातों को केवल ध्यान से सुनो, मेरे पास वाइट बोर्ड नहीं है कि मैं इतना अच्छे से समझा सकता हूँ, ठीक है। बस इतना ही समझ लो कि ये अभी फ़िलहाल हाल फिलहाल ऐसा ही चल रहा है लेक्चर, लेकिन बाद में ऐसा नहीं होगा, मैं ज़रूर बंदोबस्त करूँगा किसी भी तरह कि आपको मैं लाइव लेक्चर दूँ, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं प्लस सिक्स करने पे हमारा यानी एम को एम लिखेंगे। अब देखो जे है, पी है, बी है, एच है, इसमें क्या क्या लग रहा है, तो जे के प्लस जे कितने नंबर के बाद पी आ रहा है, तो जे के बाद के है, एल है, एम है, ओ है, पी, यानी one two three four five six number पे, यानी सेम वही है, यानी सब में बात करें तो इसमें भी सिक्स है, इसमें भी सिक्स है, इसमें भी सिक्स है। एक बार देख लेते हैं इसके इसके बीच में, तो बी और एच के बारे में बात करें तो बी को कितना डिजिट स्किप किया, तो C D E F G, यानी हाँ यहाँ पे पाँच डिजिट को स्किप करें, छठे नंबर पे हमारा एच आ रहा है, यानी सेम जी को अगर हम सिक्स डिजिट सिक्स अल्फ़ाबेट्स को स्किप करते हैं तो ज़रूर हमारा नेक्स्ट डिजिट कौन सा होगा, तो एच आई जे के एल, ठीक है। तो H I J K L M N को अगर हम स्किप करते हैं, मतलब बात करें कि जी के बाद, तो one two three four five six, यानी हमारा क्या आ रहा है, एन आ रहा है, तो यहाँ पे एन होगा, ठीक है। फिर अब बात करते हैं इसका, ठीक है। इसका अगर हम बात करें दोस्तों, देखो यहाँ पे क्या है ना कि अगर एक मिनट ज़रा गौर फरमाना, यहाँ पे क्या है, पी है और हम क्या लिखे हैं, हम बोल रहे थे जी जी नहीं तो ये देखो फिर गलत मिस्टेक हो गया। यहाँ पी को हम कह रहे हैं ना, तो पी में अगर हम प्लस सिक्स जोड़ते हैं तो हमारा क्या आता है, जो टी, ठीक है, प्लस सिक्स जोड़ते हैं तो हमारा क्या आता है, तो हमारा सिक्स जोड़ने पे भी आता है, ओके, तो भी आ गया, यानी एम भी। अब आगे समझ लो ई ही होगा, इसका मतलब B is the correct answer. तो इसी तरह हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसमें भी सिक्स जोड़ने पे देख लो, ठीक है, के है, क्यू है, इसमें सिक्स जोड़ के देखो आपका क्यू आएगा, डेफिनेटली है। तो टाइम बचाने के लिए मैंने ऐसे किया, ठीक है। अब दो मिल गया, जबकि एकदम लॉजिक सही है तो तीसरा भी वही होगा, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए ज़रा, इसे आप सॉल्व करके बताइए, ठीक है, कमेंट में बताना, या फिर सॉल्व कर लिए हो तो देखो वीडियो पॉज करके मैं बता रहा हूँ, ठीक है। वीडियो पॉज करके सॉल्व करो पहले इसको।
चलिए ठीक है, आपने वीडियो पॉज कर लिया होगा, अब मैं आपको बताता हूँ। तो देखो इसको कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखो वाई है, बी है, टी है, जी ओ है। अब यहाँ पे क्या सीक्वेंस लगा है, तो देखो अगर देखा जाए यहाँ पे बेसिकली, तो यहाँ पे एक चीज़ है कि यहाँ पे अगर इजोटी मेथड लिखते हैं, ई जो टी वाई, इजोटी मेथड देखा जाए तो यहाँ पे है कि उल्टा देखिए इजोटी मेथड का वही लिखा है, वाई है, टी है, ओ है, वाई है, टी है, ओ है। तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद यहाँ पे समथिंग बी और जी के बारे में बात करें तो ये बी और जी में जो डिफरेंस है वो मेरा पाँच का है, और जोटी में भी जो डिफरेंस है वो मेरा पाँच का है। देख लो वाई के में पाँच जोड़ोगे मतलब पाँच घटाओगे तो टी आएगा, और टी में पाँच घटाओगे तो ओ आता है, ओ में पाँच घटाओगे तो जे आएगा, जे में पाँच घटाओगे तो ई आएगा। उसी तरह बी में अगर पाँच जोड़ोगे तो जी आएगा, ठीक है। बी बात करूँ लिख देता हूँ C D E F and last में जी। तो देखो वन टू थ्री फोर, तो पाँचवें नंबर पे जी आ रहा है। उसी तरह जी के बाद मतलब क्या आएगा, तो जी में अगर पाँच जोड़ते हैं मतलब एच आई जे के, तो हमारा एल आ रहा है पाँचवें नंबर पर। So C the correct answer. Simple था तो इसमें कुछ करना नहीं था। अब ज़रा ये मेथड को देखो, इसे वीडियो पॉज करके आप सॉल्व करिए, ये भी बहुत आसान है। चलो आई होप आपने वीडियो पॉज कर लिया होगा, मैं इसका आंसर बताता हूँ, ठीक है। तो देखो इसको कैसे सॉल्व किया, तो देखो सबसे पहले नंबर्स को एनालाइज करो। ये ट्वेल्व का स्क्वायर, ये टेन का स्क्वायर, ये नाइन का स्क्वायर, ये एट का स्क्वायर, इसका मतलब जो लास्ट डिजिट होगा वो हमारा किसका स्क्वायर होगा, वो हमारा सेवन का स्क्वायर होगा, ठीक है। जो कि एक मिनट, हाँ twelve ten nine eight seven यानी forty nine, sorry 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 मुझे यहाँ पे क्वेश्चन नहीं दिखा, सॉरी मैं ही ठीक से नहीं क्वेश्चन पढ़ा। तो यहाँ पे मिसिंग डिजिट, मिसिंग नंबर निकालना है, ठीक है, क्या होगा, तो जैसा कि मैं बताया कि यहाँ पे ट्वेल्व होगा, फिर उसके बाद इलेवन का स्क्वायर किया होगा, फिर टेन का किया है, फिर नाइन का किया है, फिर एट का किया है। तो यहाँ पे इलेवन का स्क्वायर किया है, यानी this man this option is correct, ठीक है। इलेवन का स्क्वायर जो हमारा होगा क्या होगा, हमारा वन ट्वेंटी वन। बिना समय बर्बाद किए मैंने किया, ठीक है। आप भी करो, आपका भी आंसर आएगा। अब देखो यहाँ पे यू भी क्या क्या है, ये सब इसको कैसे सॉल्व करें सर, तो इसको बहुत आसान है इसको सॉल्व करना। आप एक काम करो कि ए से लेके जेड तक लिख लो और देखो कितना कौन कौन सा डिजिट स्किप कर रहा है। जैसे कि डब्ल्यू है, डब्ल्यू को अगर कितना डिजिट माइनस करेंगे तो एस आता है, तो अगर हम थ्री डिजिट को हम माइनस करते हैं या फिर पीछे से स्किप करते हैं तो हमारा एस आता है। जैसे कि बात करें कि एस टी यू भी डब्ल्यू, तो ये जो तीन डिजिट, सॉरी डिजिट कर रहा हूँ, तीन अल्फ़ाबेट्स हैं, उसको स्किप किया जाए तो हमारा एस आता है, सो एस आया, ठीक है। अब सेकंड का एस के बारे में बात करें कि अगर क्यू से लेके एस तक के बारे में बात करें तो क्यू है और यहाँ पे देखोगे आर है, एस है, टी है, फिर क्या है, एक मिनट, यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे क्या किया है, तो पहले था तीन, अब क्या कर रहा है, एक कर रहा है स्किप, मतलब आर को स्किप कर रहा है, ठीक है। फिर उसी तरह फिर एक को स्किप करके यहाँ पे लिख रहा है क्या, यहाँ स्किप करके लिख रहा है, एक को स्किप करके ओ। फिर उसी तरह एक चीज़ को बात करें तो ओ के बाद हमारा जो यहाँ पे बीच का स्किप किया हुआ था वो क्या हुआ, एक ही चीज़ स्किप किया गया है और वो था हमारा भी, तभी तो डब्ल्यू भी यू. सॉरी मैंने यहाँ पे फिर से मिस्टेक कर दिया, यहाँ पे देखा नहीं था, क्वेश्चन मार्क है। सो इस तरह से किया था, एक एक करके स्किप, इसी वजह से यू आया था, ठीक है। अब जरा ये क्वेश्चन को देखिए, ये भी बहुत आसान है, इससे भी आप सॉल्व कर सकते हो। वीडियो पॉज कीजिए और देखिए। चलो आपने वीडियो पॉज कर लिया होगा, अब देखता हूँ, दे, देखो मेरा क्या कैसा बनाता हूँ। तो बहुत सिंपल है, K M P I P eight, पहले क्वेश्चन का एनालाइज करते हैं भाई क्या क्या है, ठीक है। तो यहाँ के है, एम है, पी है, आई पी है, एट है, जी है, जी एस इलेवन और फोर्टीन। ओके, अगर हम देखें कि एट है, उसमें हम क्या जोड़ रहे हैं, दो जोड़ रहे हैं, सॉरी तीन जोड़ रहे हैं, तो मेरा इलेवन आ रहा है। इलेवन में हम तीन जोड़ रहे हैं, फोर्टीन आ जा रहा है। फोर्टीन में तीन जोड़ रहे हैं, मेरा सेवनटीन आ जा रहा है। ओके, यानी ए डी को हटा दिया जाए, यानी बी और सी में ऑप्शन है। अब बात करें K M I P G S और ई वी को कैसे सॉल्व किया जाए, तो देखा जाए, ठीक है। के के बाद आई आ रहा है, ठीक है, के के बाद आई आ रहा है, इसका मतलब पीछे से जे जो है, यानी आई जे के होता है, जे को स्किप किया जा रहा है, चलो ठीक है। फिर उसी तरह जे एच आई है, तो यहाँ पे एच को स्किप करके जी लिखा जा रहा है, सो जी आ रहा है। उसी तरह ई जो है स्किप किया जा रहा है, यानी ई एफ जी, यानी एफ को स्किप करके ई आ रहा है। उसी तरह अगर हम बात करें कि सी को सी डी ई, यानी डी को स्किप करके सी लिख रहा है, इसका मतलब सी द करेक्ट आंसर, यानी सी आएगा, समथिंग कुछ आएगा यहाँ पे, और उसके बाद मेरा आ रहा है सेवनटीन, ठीक है। तो सी द करेक्ट आंसर. मैं बीच का यहाँ पे क्यों नहीं लिख रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे लॉजिक, लॉजिक सही है, क्वेश्चन आपका बिल्कुल करेक्ट हो, मतलब ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट है, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है, लॉजिक के हिसाब से आपका सब चीज़ सही हो रहा है, इसलिए बिना समय बर्बाद किए इस तरह सॉल्व करते हैं, ठीक है। आई होप आपने ये ट्रिक और टिप्स आपको अच्छा लगा होगा। और ये जो है हमारा प्रैक्टिस सेट टू है, जो कि आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा और वो हमारा डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। ये मैंने दस क्वेश्चन सेट रखे हैं आपके लिए, आप ज़रा इसे देखो और इसे सॉल्व करो। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आपके लिए उतना ही आसान होगा दोस्तों। इसमें कुछ नहीं है, जैसा मैंने बताया उसी तरह सॉल्व करना है। अगर आपको वीडियो में मान लो कोई भी डिफिकल्ट हो रहा है सॉल्व करने में क्वेश्चन, तो एक बार वीडियो को फिर से एक बार अच्छे से देखो और देखना आपको बिल्कुल पूरी तरह से आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। आप चाहो तो एक बार और अच्छे से वीडियो देखना, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, thank you, have a great day.